हेलो बच्चों, आज कक्षा 10 का एक टॉपिक है मैथमेटिक्स का pairs of linear equations in two variable, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। देखिए, वेरिएबल का मतलब होता है कि अगर कोई भी इक्वेशन आप x, y या z के टर्म में लिख दें तो हर क्वेश्चन में क्या होता है कि x, y, z की वैल्यू अलग अलग होती है। कहीं x2 निकलेगा, कहीं x1 निकलेगा। तो चूंकि वैल्यू अलग अलग है इसीलिए उसका नाम दिया गया वेरिएबल, यानी कहा गया चर। चर का मतलब होता है चेंज हो जाए। इक्वेशन इसलिए कहा गया क्योंकि यहाँ इक्वल का साइन लगा होगा कहीं ना बीच में, equal to zero, equal to five कुछ भी लिखा होगा, ठीक है। लीनियर का मतलब होता है कि एक्स वाई जेड में चूंकि दो चर हैं, या अगर कोई इस इक्वेशन की कोई समीकरण एक्स और वाई में है तो उसकी डिग्री वन होगी, और अगर उससे आप कोई ग्राफ खींचेंगे तो एक लाइन बनेगी। चूंकि इसमें ग्राफ सिस्टम है 3.1 में, अपने आप करिएगा ग्राफ, चूंकि यहां पर बोर्ड में बनाना संभव नहीं हो पाता है, वैल्यू एग्जैक्ट नहीं आती है, ठीक है, फिर भी समझाने की कोशिश करेंगे। यहां कुछ वर्ड आएंगे, पहले उन्हें समझ लीजिए। देखिए, जैसे आपको इक्वेशन सॉल्व करने के लिए हम कहें, हमने मान लिया आपको इक्वेशन दे दिया कि three x plus seven y is equal to four और nine x plus three y is equal to five. हमने कहा इसको सॉल्व करिए, ठीक है, ग्राफ की मदद से सॉल्व करिए या ऐसे सॉल्व करिए। तो ऐसे सॉल्व करना आपको नाइन्थ वगैरह में थोड़ा बहुत बताया गया है कि ऐसे सॉल्व करने में क्या होगा कि आप भाई एक्स और वाई की वैल्यू निकालेंगे। तो देखिए, मान लिया एक्स की वैल्यू फाइव आई मान लेते हैं और वाई की वैल्यू टू आई, एक वैल्यू एक्स की आई, ऐसे सॉल्व करने पे, ठीक है। और अगर ऐसे सॉल्व हो जाएगा तो ग्राफ अगर बनाओगे तो ग्राफ में आपको इस प्रकार से जो लाइंस बनेंगी वो एक पॉइंट पे कट कर रही होंगी, ठीक है। तो अगर आपको एक्स और वाई की वैल्यू मिलती है तो उसे कहा जाएगा कंसिस्टेंट। क्या वर्ड आएगा? कंसिस्टेंट। कंसिस्टेंट का मतलब होता है कि आपको एक्स और वाई की वैल्यू मिल रही है, ठीक है, या इसको हिंदी में कहते हैं संगत। हम वर्ड बार बार कंसिस्टेंट करेंगे, उसका मतलब संगत होता है। अच्छा, ये भी हो सकता है कि लाइनें आपने बनाई और दोनों समांतर रेखाएं हैं, पैरेलल लाइंस हैं, वो कहीं भी कट नहीं कर रही हैं। तो कट नहीं करेंगी तो इस सिंपल सी बात है कि भाई वैल्यू एक्स वाई की तो निकलने वाली नहीं रही है। तो जब नहीं निकल रही है तो वो कहलाएगा इनकंसिस्टेंट। इनकंसिस्टेंट का मतलब होता है असंगत। जिसकी वैल्यू ना मिल रही हो वो कंसिस्टेंट, और जिसकी वैल्यू मिल रही हो वो, जिसकी वैल्यू मिल रही हो इनकंसिस्टेंट, जिसकी ना मिल रही हो इनकंसिस्टेंट। ये भी हो सकता है कि लाइन आपने बनाई, एक ये लाइन मिली और दूसरी इसी के ऊपर लाइन एक और बन रही है, तो ये तो बहुत जगह कट कर रही है, अनंत जगह कट कर रही है, तो उसके इनफाइनाइट सोल्यूशन होंगे, बहुत सारे उसके हल होंगे, बहुत सारे एक्स वाई की वैल्यू होंगी, तो वो भी कंसिस्टेंट में ही आएगा। तो ये बार बार वर्ड आएंगे कंसिस्टेंट। अब हम चलिए ग्राफ तो हर जगह खींच नहीं सकते, तो हम चेक कैसे करेंगे कि कोई चीज कोई समीकरण है, कोई इक्वेशन है, वो कंसिस्टेंट है नहीं है, तो उसको चेक करने का हमारे पास तरीका क्या है, जरा समझिएगा। हमारे पास दो इक्वेशंस लिखे हुए हैं, उन इक्वेशंस को हम लिखते हैं। मान लिया हमारे पास इक्वेशन लिखे हुए हैं a one x plus b one y plus c one is equal to zero. ये ध्यान रखिएगा, ये सी वन इधर भी हो सकता है और उधर भी हो सकता है, जो नियतांक है, जो कांस्टेंट है, वो उधर भी हो सकता है, लेकिन उधर हो तो दोनों में होना चाहिए। वैसे सबको इधर ट्रांसफर करके ले आओ। और दूसरा इक्वेशन है a two x plus b two y plus c two is equal to zero. सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले a one upon a two निकालेंगे, फिर b one upon b two निकालेंगे और c one upon c two निकालेंगे। ठीक है, तो यहां तीन केसेस हो सकते हैं। पहला केस कि अगर इफ माने यदि आपको ऐसी वैल्यू आ जाए कि a one upon a two और b one upon b two ये इक्वल नहीं है, दोनों की वैल्यू सेम नहीं आ रही है, तो सेम ना आने का मतलब होता है कि ये कंसिस्टेंट है। ये कैसा है, ये कंसिस्टेंट होगा, मतलब ये संगत होगा, यानी दो लाइंस जो होंगी वो प्रतिच्छेदी होंगी, इंटरसेक्ट करेंगी और आपको यूनिक सोल्यूशन मिलेगा। यहां पर यूनिक यूनिक सोल्यूशन मिलेगा आपको। यूनिक सोल्यूशन का मतलब होता है एक एक्स की वैल्यू और एक वाई की वैल्यू आपको मिलेगी और ये इंटरसेक्टिंग लाइंस होंगी। अगर हम लाइंस खींचेंगे यहां पर तो ऐसे दो लाइनें एक दूसरे को एक पॉइंट पे कट कर रही होंगी, अगर ऐसा केस है तो। दूसरा केस कैसा हो सकता है कि अगर मान लिया कि a one upon a two और b one upon b two तो सेम है, लेकिन c one upon c two same नहीं है, तो ये आपकी पैरेलल लाइंस होंगी, इनकंसिस्टेंट होगा, इनकंसिस्टेंट होगा, यानी ये असंगत होगा, असंगत होगा। और इसमें अगर हम ग्राफ खींचेंगे तो यहां पर आपको पैरेलल लाइंस मिलेंगी, पैरेलल लाइंस मिलेंगी, यानी कि समांतर रेखाएं मिलेंगी, समांतर रेखाएं यहां पर मिलेंगी आपको। दूस-, दूसरा केस है। तीसरा केस आपके साथ यह हो सकता है कि A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two. ये तीन चीजें तीनों बराबर हो सकती हैं। ये भी कंसिस्टेंट होगा, ये भी कैसा होगा, कंसिस्टेंट होगा, यानी कि संगत होगा, और इसमें मैनी सोल्यूशन होंगे, मैनी सोल्यूशन, अनंत सोल्यूशन होंगे, अनंत हल होंगे इसके, अनंत हल होंगे। कैसे? अगर ग्राफ खींचेंगे तो एक लाइन के ऊपर दूसरी लाइन ऐसे आपको मिलेगी, एक ही दूसरे के ऊपर मिलेंगी। तो ये तीन प्रकार से हो सकता है। तो ये चेक करने के लिए आपसे आ सकता है कि कंसिस्टेंट है या नहीं है, इसकी आप चेक करिए। जरा क्वेश्चन पे आइए, एक्सरसाइज पे आइए। एक्सरसाइज नंबर है आपकी 3.2। 3.1 में हल्की सी जानकारी आपसे मांगी गई है, वो अपने आप करिएगा, उसको हमने यहां पर कवर नहीं किया है। 3.2 से हमने स्टार्ट किया है। देखिए 3.2 का पहला क्वेश्चन देखिए, एक्सरसाइज है 3.2 का पहला क्वेश्चन। कह रहा है कि कुछ समस्याएं दी हुई हैं, कुछ प्रॉब्लम्स दी हुई हैं, इनको आपको इसको इक्वेशन बनाना है, समीकरण बनाना है और ग्राफी विधि से हल करना है। देखिए ग्राफी विधि से तो यहां नहीं हल हो पाएगा, वैल्यू नहीं निकल पाएगी। मैं समझाने की कोशिश करूंगा कैसे ग्राफ खींचेंगे, लेकिन वो एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकलेगी। लिखा गया है कि क्लास 10 के 10 स्टूडेंट्स हैं, उनमें से एक Maths की पजल दी गई है, पहेली दी गई है, उसमें भाग लिया। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 4 अधिक हो तो बताइए कितने लड़के लड़कियों ने भाग लिया। ठीक है, हमने माना कि लेट नंबर ऑफ बॉयज जो है, लेट नंबर ऑफ बॉयज यानी लड़कों की संख्या, वो हमने एक्स मान लिया। अब हिंदी आती है आपको, बॉयज में लड़का होता है, ठीक है। एंड नंबर ऑफ गर्ल्स जो है, जो लड़कियों की संख्या है, वो हमने वाई मान ली। ठीक है, तो अब आपको लड़कों की संख्या निकालनी है, लड़कियों की भी निकालनी है, यानी दो चीजें निकालनी है। दो चीजें निकालने के लिए दो इक्वेशन चाहिए, दो समीकरण चाहिए। तो पहली कंडीशन दी हुई है कि 10 लोग हैं। फर्स्ट कंडीशन क्या दी है कि कुल संख्या 10 है, यानी x प्लस वाई बराबर 10। ये पहला इक्वेशन हो गया। ठीक है, सेकंड कंडीशन आपसे क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि लड़कियों की जो संख्या है, लड़कियों की संख्या बोले तो y, वो लड़कों की संख्या से चार अधिक है, यानी y माइनस एक्स बराबर फोर। ये दो इक्वेशंस आ गई हैं, ठीक है। अब इन्हें ग्राफी मेथड से सॉल्व करना है। पहले हमने कहा भाई बोर्ड पे ग्राफ एग्जैक्ट नहीं ड्रा हो सकता, फिर भी मैं ड्रा करने की कोशिश करूंगा। कैसे आप ड्रा करेंगे मैं समझा रहा हूं। देखिए आप करेंगे क्या, फर्स्ट इक्वेशन लीजिए, फर्स्ट इक्वेशन, पहला समीकरण हम लेते हैं, ठीक है। पहले समीकरण में क्या करेंगे, y की वैल्यू x के टर्म में या x की वैल्यू y के टर्म में निकालिए। Y की वैल्यू क्या निकलेगी, 10 माइनस एक्स। अब आप x का मान लिख रखिए और उसके संगत y का मान निकालिए। एक ग्राफ बनाएंगे आप ऐसे, एक लाइन खींचेंगे, ये x की वैल्यू आएगी, इसके संगत y निकलेगा और यहां पर निर्देशांक भी लिख दीजिए आप, ज्यादा बेहतर रहेगा। और चूंकि अभी हमने कहा कि इसको खींचने से लाइंस मिलेंगी तो कम से कम दो पॉइंट और अधिक से अधिक तीन पॉइंट चलेंगे, x का मान और y का मान। बहुत छोटी वैल्यू मत रखना, कोशिश करें बराबर मान आए। अगर मैं x को रखता हूं चार, जीरो भी रख सकता हूं तो y टेन आ जाएगा, बहुत बड़ी वैल्यू आ जाएगी। x को चार रखेंगे तो y क्या आएगा, छह। तो यहां रख दो कोऑर्डिनेट x कामा y, चार कामा छह, पहला कोऑर्डिनेट निकल आया। x रख दो पांच, तो यहां y भी पांच आएगा, पांच कामा पांच। x रख दो छह, तो y आएगा चार, छह कामा चार। तो ये आपके कोऑर्डिनेट निकले। एक सेकेंड जरा, ये आपके कोऑर्डिनेट निकले पहले इक्वेशन से, पहले समीकरण से, ठीक है। अब देखो सेकंड इक्वेशन लेते हैं, दूसरा समीकरण लेते हैं। दूसरा यहीं पे उठा लो, ये y बराबर क्या था, x प्लस फोर। अब x को रखो और y निकालो। देखिए यहां भी एक लाइन खींचो, एक ग्राफ बनाओ। अभी ग्राफ नहीं, वैल्यू अब ले रहे हैं हम। किताब में दो बने हैं, ये x और y, हमें कोऑर्डिनेट लिख देते हैं। ये x, ये कम से कम तीन वैल्यू, दो तो होनी चाहिए, वैसे लाइन के लिए तीन अच्छी बात होती है, तीन से गलतियां होने के चांस नहीं है। x की वैल्यू उसके करस्पॉन्डिंग y और ये कोऑर्डिनेट x कामा y। देखो x रख दो जीरो तो y आएगा चार, x रख दो वन y आएगा पांच, x रख दो दो y आएगा छह, जीरो कामा चार, वन कामा फाइव और टू कामा सिक्स। अब इन वैल्यूज को लेकर के ग्राफ बनाते हैं। हमने पहले बताया एग्जैक्ट ग्राफ नहीं मिलेगा, ठीक है। इसके ग्राफ का तरीका देखिए कैसे बनेगा ग्राफ इसका। देखो ग्राफ पेपर आपके पास होगा, ग्राफ पेपर में कॉलम्स बने होंगे, ठीक है। आप क्या करेंगे, इसमें एक ऊर्ध्वाधर लाइन खींचेंगे, एक क्षैतिज लाइन खींचेंगे। ये x होगा, ये y होगा, इधर माइनस एक्स आता है, इधर माइनस वाई आता है। अब आपकी x की अधिकतम वैल्यू छह तक गई है, y भी छह तक गया है, तो आप ऐसा करो, x में यहां पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह और सात तक बना लो, ठीक। ये x एक है, ये दो है, ये तीन है, ये चार है, ये पाँच है, ये छह है, ये सात है। Y में भी सात बना लो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह और सात, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात। जब पहली लाइन देखते हैं, x चार है, y छह है, x चार है और y छह, यहां कहीं देखिए चार हुआ, आगे छह के सामने आएंगे ऐसे, ये यहां पर ऐसे कहीं आएंगे, तो ये आएगा चार कामा छह। दो पॉइंट ही ले लो, ऐसा करो कि लाइन निकालने के लिए तीन पॉइंट का लफड़ा मत पालो, दो पॉइंट ले लो, गलत नहीं होना चाहिए, बस ये है। ये तीसरा पॉइंट लो ही मत, वैसे होना तीन पॉइंट चाहिए, दो से काम चलेगा। X पांच है और y पांच है, x पांच है और y भी पांच है, ऐसे कहीं आएंगे, यहां कहीं आएंगे, ठीक। इसके बाद दोनों इस लाइंस को ऐसे मिला दो, दोनों पॉइंट को मिला दिया, ये आपकी फर्स्ट लाइन हो गई, ठीक है। अब यहां पे आइए, x जीरो है, y चार है, x जीरो है, y चार है, यहां पर आएंगे जीरो कामा चार, x वन है, y पांच है, जीरो कामा चार ये आएगा और वन कामा फाइव ये आएगा, इसको मिला दो ऐसे, जहां पर ये दोनों कट करेंगे। अब यहां पे x की वैल्यू जो हो और यहां y का मान जो हो, जो भी हो, अब ये हमको नहीं मालूम, मैंने x1 y1 लिखे दे रहा हूं, जो वैल्यू होगी उसकी वैल्यू आप निकाल लेंगे, वही आपका सोल्यूशन होगा एक्स वाई की वैल्यू। ये एग्जैक्ट ग्राफ में ही बन सकता है, बोर्ड पे नहीं बनाया जा सकता, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन है, हल करने के बहुत सारे तरीके आपको बताए जाएंगे, नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट एक्सरसाइज में आएगा, तब हम बात करेंगे। फिलहाल तो ग्राफ बोर्ड पे नहीं समझाया जा सकता, फिर भी मैंने एक बताया है एक तरीका कि किस प्रकार से आप इसको हल करते हैं। देखिए तीसरा पॉइंट इसलिए नहीं लिया कि दो पॉइंट से लाइन खींच जाती है, इसलिए दो पॉइंट ठीक है, वैसे होने तीन पॉइंट चाहिए, ग्राफ में तीन पॉइंट लीजिएगा। देखिए सेकंड क्वेश्चन अपने आप करिए क्योंकि ग्राफ से वो भी है। सेकंड सेकंड पार्ट इसका, sorry not second question, second question देखिए आप, इसी एक्सरसाइज का सेकंड क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा, देखिए लिखा अनुपातों A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्न समीकरण युग्म द्वारा निरूपित रेखाएं एक बिंदु प्रतिच्छेदित करती हैं, समांतर हैं अथवा संपाती हैं। यानी आपको A one upon A two निकालना है, B one upon B two, C one upon C two, और कंपेयर करना है कि ये लाइंस इंटरसेक्टिंग है, पैरेलल है या कोइंसिडेंट है। अभी तीन केस हमने बताए, ठीक है। तो इसका पहला पार्ट देखिए, इसका फर्स्ट पार्ट देखिए, पहले तो कंपेयर करना सीखिए आप। इक्वेशन है आपका five x minus four y, five x minus four y plus eight is equal to zero.
और seven x plus six y minus nine is equal to zero. ये दो इक्वेशंस हैं। देखो ध्यान से, यहां से ए वन क्या है, x का जो गुणांक है कोफिशिएंट ए वन होता है, यहां पर ए वन क्या है फाइव, बी वन क्या है माइनस का फोर, सी वन क्या है एट, ठीक है। यहां पर ए टू क्या है सेवन, यहां पे बी टू क्या है सिक्स, यहां पर सी टू क्या है माइनस का नाइन। अब आप क्या करेंगे, अब आप निकालेंगे A one upon A two यानी फाइव अपान सेवन निकाल लिया। फिर आप निकालेंगे B one upon B two minus four upon six, फिर आप निकालेंगे C one upon C two eight upon minus nine. क्या ये दोनों सेम है? तो आप लिखेंगे चूंकि because A one upon A two is not equal to B one upon B two. जरा पहली कंडीशन देखिए, हमने कहा था ये कंसिस्टेंट है, इसका मतलब ये हुआ ये कंसिस्टेंट है, कंसिस्टेंट है यानी संगत है। बोले ऐसा तो पूछा नहीं गया। अब चूंकि ग्राफ है, अब ग्राफ में तो ग्राफ की बात करेंगे, तो कंसिस्टेंट हमने कहा था कि तब होता है जब लाइंस कहीं पर कट करती हैं, यानी ये इंटरसेक्टिंग लाइंस होंगी। कैसी लाइंस होंगी? इंटरसेक्टिंग लाइंस। आप चाहें तो कंसिस्टेंट लिखें, आप चाहें तो ना लिखें, क्योंकि आपको ग्राफ में लिखना है। इंटरसेक्टिंग लाइन मतलब प्रतिच्छेदित रेखाएं, प्रतिच्छेदित रेखाएं यहां पर मिलेंगी आपको, ठीक है। देखिए सेकंड पार्ट क्या कह रहा है, सेकंड पार्ट कह रहा है nine x plus three y, nine x plus three y plus twelve is equal to zero और eighteen x plus six y plus twenty four is equal to zero. यहां अगर मैं कंपेयर करूं, डायरेक्ट में लिखता हूं, अगर मैं A one upon A two निकालता हूं तो ऊपर देखो x के साथ नाइन है, नीचे एटीन है, यानी कि वन बाई टू आया, ठीक। अगर मैं यहां b one upon B two लिखता हूं तो आएगा थ्री अपान सिक्स, बोले तो वन बाई टू आया। अगर मैं c one upon C two लिखता हूं तो आएगा ट्वेल्व अपान ट्वेंटी फोर, तो बोले वन बाई टू आया। आपने क्या देखा कि A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two, because चूंकि लिखते हैं ऐसे हिंदी में A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two. ये केस हमने क्या बताया अभी स्टार्टिंग में हमने बताया था कि ये आपकी कोइंसिडेंट लाइंस हैं, कोइंसिडेंट लाइन लाइंस यानी कि संपाती रेखाएं हैं, संपाती रेखाएं मतलब जब आप ग्राफ खींचोगे ना तो एक लाइन मिलेगी, दूसरी बिल्कुल इसी के ऊपर से होकर के जाएगी। तो यानी कि अगर हम सोल्यूशन के बारे में बात करेंगे तो इनफाइनाइट मैनी सोल्यूशन, बहुत सारे सोल्यूशन इसके होंगे, ठीक है। ये दूसरा पार्ट हुआ। तीसरा पार्ट देखिए क्या कह रहा है आपसे, बहुत टेक्निकल चीजें हैं लेकिन बहुत छोटी-छोटी बातें हैं। जिन लोगों को आगे मैथमेटिक्स लेना है उनको जरा सीरियस होकर पढ़ाई करनी पड़ेगी, नहीं कि आगे Maths थोड़ा सा, थोड़ा सा टफ है, ज्यादा नहीं हम कहेंगे। थर्ड पार्ट देखिए क्या कह रहा है। थर्ड पार्ट कह रहा है six x minus three y plus ten, six x minus three y plus ten बराबर जीरो और two x minus y, two x minus y plus nine बराबर जीरो। देखो अगर मैं यहां से A one upon A two निकालता हूं, कंपेयर करना हमने बता दिया पहले पार्ट में, सिक्स अपान टू बोले तो थ्री। अगर मैं आपसे B one upon B two निकालता हूं तो minus three upon minus one बोले तो थ्री, और C one upon C two निकालता हूं तो टेन अपान नाइन। अब आप साफ साफ देखिए कि ये दोनों तो सेम है लेकिन ये अलग है, तो आप लिखेंगे चूंकि A one upon A two is equal to B one upon B two is not equal to C one upon C two. इसको इनकंसिस्टेंट हमने अभी बताया था, हमने कहा था यहां पर समांतर रेखाएं मिलेंगी, कभी कट नहीं करेंगी, तो यहां कैसी लाइंस मिलेंगी, पैरेलल लाइंस मिलेंगी, पैरेलल लाइंस यानी कि समांतर रेखाएं, समांतर रेखाएं मिलेंगी। ठीक है, तो ये आपका सेकंड क्वेश्चन है।